आज हम बात करेंगे IGNOU के तरफ से एक बड़ी अपडेट आई है, जिसमें यह बताया गया है कि IGNOU ने जून 2024 एग्जामिनेशन के रिजल्ट का अपडेट 16 सितंबर 2024 के डेट में पब्लिक कर दिया है और साथ ही में री इवैल्यूएशन यानी कि जून 2024 री इवैल्यूएशन का रिजल्ट चेक करने के लिए भी लिंक आ चुका है। साथ ही में अगर आपका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, कुछ सब्जेक्ट का रिजल्ट पेंडिंग है, तो ऐसे में आपको एग्जाम फॉर्म को अभी फिलअप करना चाहिए या फिर नहीं, आज हम इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिए। और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले IGNOU ने जून 2024 एग्जामिनेशन के रिजल्ट व अपडेट 16 सितंबर 2024 के डेट में पब्लिक कर दिया है और इससे पहले जितने भी अपडेट आए थे उन सभी के बारे में मैंने आपको इंस्टेंटली ही टेलीग्राम पर बता दिया था, लेकिन मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो अगर अभी तक आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए। इससे ये फायदा रहता है कि जिस टॉपिक के ऊपर इंस्टेंटली वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता है उसका अपडेट मैं यहाँ पर दे देता हूँ। Telegram Channel का लिंक मैंने नीचे दे रखा है या फिर आप टेलीग्राम पर सर्च भी कर सकते हैं, Tech Guide Naveen, आपको हमारा वेरीफाइड चैनल मिल जाएगा। तो यहाँ से आप अपना रिजल्ट चेक कीजिए और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके कितने सब्जेक्ट का रिजल्ट आ चुका है और अभी और कितना पेंडिंग है। साथ ही में अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका पेपर ठीक से चेक नहीं हुआ या फिर आप अपने नंबर से सेटिस्फाई नहीं है, तो ऐसे में आप री इवैल्यूएशन और कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए इस वाले Website से अप्लाई कर सकते हैं। और जिन्होंने भी री इवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया था तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि IGNOU के द्वारा री इवैल्यूएशन का रिजल्ट चेक करने के लिए जो लिंक है बना दिया गया है और यहाँ पर आपको लास्ट अपडेट 14 जून 2024 का देखने को मिलेगा। और ये जो लिंक है वो अभी IGNOU के तरफ से ऑफिशियली रूप से पब्लिक नहीं किया गया है, लेकिन आप में से एक स्टूडेंट ने मेरे पास ये लिंक भेजा था तो मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूँ। अभी यहाँ पर आपका जो रिजल्ट का डेटा है वो अपडेट नहीं हुआ है। अगर इनरोलमेंट नंबर डालने के बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इंटरनल सर्वर एरर दिखाया जाएगा। तो ये लिंक जैसे ही IGNOU की तरफ से IGNOU के Website पर पब्लिक किया जाएगा उसके बाद फिर यहाँ पर आपका रिजल्ट अपडेट होगा। तो उसके लिए भी आपको कुछ दिन और वेट करना होगा। और अब हम बात करेंगे कि अगर आपने जून 2024 सेशन का एग्जाम दिया है, आपके कुछ सब्जेक्ट का रिजल्ट आ चुका है लेकिन कुछ का रिजल्ट नहीं आया है, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि एग्जामिनेशन फीस सबमिट करने के लिए दिसंबर 2024 सेशन का पोर्टल भी स्टार्ट कर दिया गया है और आप 15 अक्टूबर तक ही विदाउट लेट फीस का यहाँ पर फीस सबमिट कर सकते हैं दोबारा से एग्जाम देने के लिए। तो यहाँ पर मैं आपको एडवाइस देना चाहूंगा कि अगर आपके कुछ सब्जेक्ट का रिजल्ट आ चुका है लेकिन कुछ का रिजल्ट नहीं आया है, तो जो सब्जेक्ट का रिजल्ट पेंडिंग है और आपको पता है कि आप एग्जाम किस तरीके से लिख करके आए हैं, अगर आपको अच्छे से पता है कि आपने एग्जाम में किस तरीके से लिखा है और आपको ये डाउट है कि उसमें आपका कम नंबर आएगा या फिर आपको पासिंग नंबर नहीं मिलेगा, तो वो सब्जेक्ट के लिए आप यहाँ से दोबारा से एग्जाम फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और दिसंबर सेशन में वो सब्जेक्ट का एग्जाम दे सकते हैं। क्योंकि अगर आपका रिजल्ट आता है उसमें आप फेल हो जाते हैं तो फिर आपको दोबारा से एग्जाम फीस जमा करना ही होगा। तो अगर आपको डाउट है कि उसमें आप फेल हो सकते हैं तो अभी आप विदाउट लेट फीस के फीस जमा कर सकते हैं। बाद में अगर आपका रिजल्ट आता है।
और उसमें आप पास हो जाते हैं तो फिर आपको वो सब्जेक्ट का दोबारा से एग्जाम नहीं देना होगा, लेकिन जो आप फीस जमा करेंगे वो आपका वेस्ट हो जाएगा, क्योंकि IGNOU की तरफ से बताया गया है कि अगर एक बार आप एग्जाम फीस को सबमिट कर देते हैं तो इसको ना तो कहीं पर एडजस्ट किया जाएगा और ना ही रिफंड किया जाएगा। और वहीं हम बात करें कि अगर आप 15 अक्टूबर के बाद एग्जाम फीस को सबमिट करेंगे तो इसमें आपका ग्यारह सौ रुपये लेट फीस भी लगने वाला है। या फिर आपके पास दूसरा ऑप्शन ये भी है कि अभी देखा जाए तो 15 अक्टूबर तक एग्जाम फीस सबमिट होंगे, तो अगर आप कुछ दिन और रिजल्ट का वेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया और यहाँ पर IGNOU की तरफ से भी बताया गया कि IGNOU में सीट का प्रॉब्लम रहता है, अगर सीट फुल हो जाता है तो आपके नियर बाई जो एग्जाम सेंटर है शायद वो आपको ना मिले, तो फिर आपको कोई दूर का अल्टरनेटिव एग्जाम सेंटर सेलेक्ट करना पड़ सकता है। तो अगर आपको लगता है कि किसी सब्जेक्ट में आप फेल हो सकते हैं या फिर किसी सब्जेक्ट का पेपर आपका ठीक से नहीं गया था तो वो सब्जेक्ट का एग्जाम दोबारा से देने के लिए अभी आप दोबारा से एग्जाम फीस दो सौ रुपये सबमिट कर सकते हैं पर सब्जेक्ट का दो सौ। बाकी जो भी यहाँ पर संभावनाएं थी वो मैंने आपको बता दिया है। लास्ट डिसीजन आपका ही होगा, आप खुद ही डिसाइड करेंगे कि आपको क्या करना है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।